नमस्कार किसान भाइयों, आपका अपना ही चैनल Village Kisan में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में आप देखेंगे गोभी के ऊपर स्प्रे जो होते हैं कौन से kitnashak को लेकर के करना चाहिए, कौन से टेक्निकल रखना चाहिए और कितना मात्रा में रख करके स्प्रे करना चाहिए ताकि कोई भी कीट होते हैं वो नहीं बच पाएगी और सारे कीट जो होते हैं वो नियंत्रण हो पाएगी। किसान भाइयों, बहुत से कमेंट हमें आ रहे थे सभी वीडियो पर कि सर कौन सी टेक्निकल आप यूज करते हैं कि जो गोभी होते हैं उस पर के जो कीट होते हैं वो नष्ट हो आते हैं। मैं बहुत ही kitnashak का यूज किया हूं, जैसे क्लोरपायरीफॉस और भी बहुत kitnashak का यूज किया हूं, जिसका छिड़काव करने से हंड्रेड परसेंट जो कीट होते हैं वो नहीं मरते हैं और बहुत से ऐसे कीट होते हैं कि वो बच जाते हैं। तो कौन से kitnashak के यूज कर करके हम उस पर जो होते हैं नियंत्रण पा सकते हैं, वो सारी जानकारियाँ आप बताएँ। तो इस वीडियो में वही जानकारियाँ मैं बताने वाला हूँ। तो देख रहे हैं कि मैं पानी दस लीटर लिया हूँ और पंद्रह लीटर के एक कैन जो है ड्रम वो पंद्रह लीटर का है, तो उसमें मैं दस लीटर पानी रखा हूँ। ये देख रहे हैं कि मैं दस लीटर पानी रख करके और जो मैं दवा लिया हूँ उस दवा को ये जो देख रहे हैं यही इंसेक्टिसाइड है, इसका इस्तेमाल कर करके जो भी कीट होते हैं गोभी के ऊपर वो सभी को जो होते हैं ये नियंत्रण करते हैं। बहुत सारे जो होते हैं निन्यानवे परसेंट जो कीट होते हैं वो मर जाते हैं, ख़त्म हो जाते हैं। तो इसको आप यूज आप अपने खेतों में कर सकते हैं। और इसका टेक्निकल नाम क्या है, कितना डोज रखना है, वो सारे कुछ की जानकारियाँ आपको इस वीडियो में मिलेगी। और सौ एम एल जो देख रहे हैं कि सौ एम एल का प्राइस जो है एक सौ दस रुपया, बाकी सौ रुपये में चीप रेट पे ये मिल जाता है। और सौ रुपये में रख करके ये सौ एम एल जो देख रहे हैं इसको ले करके आप अपने जो ड्रम होता है उसमें रख करके अपने गोभी के ऊपर स्प्रे कर सकते हैं। और किसान भाइयों, इसका जो स्प्रे होते हैं और भी सब्जी पर कर सकते हैं, जैसे कि बैगन हो गया, मिर्ची हो गया, झाड़ू नामा जो फसल होते हैं उसके ऊपर आप इसका स्प्रे कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी तरीक़ा से ये काम करता है। तो चलिए अब इसको पहले जो होते हैं कि देख रहे देख रहे हैं कि मैं इसको बोतल को खोल लेता हूँ। तो ये जो ढक्कन देख रहे हैं ऊपर से मापने के लिए ये दिए हुआ है, दस एम एल का है। तो मैं साइड में रख देता हूँ और इसको ढक्कन खोल करके और निकालता हूँ। एक ऊपर से और कवर लगा हुआ जिसको मैं इस प्रकार से हटा करके यहाँ से देख रहे हैं कि मैं हटा करके इसको बिल्कुल साइड कर दिया हूँ। और ये जो मापने वाला ढक्कन है उसमें से मैं निकालूंगा बोतल में से, उसमें ढक्कन में। तो मैं इस प्रकार से देख रहे हैं कि मैं इसको निकाल रहा हूँ। और इसका जो किसान भाइयों डोज मैं बताने जा रहा हूँ कि जैसे कि एक लीटर में दो एम एल रखे, तो मैं दस लीटर इसमें पानी रखा हूँ, तो बीस एम एल जो इंसेक्टिसाइड है वो मैं डालूंगा। तो दस एम एल मैं ये डाल देता हूँ और फिर इसमें दस एम एल डालूंगा। तो दस लीटर पानी लिया हूँ, बीस एम एल डालूंगा। अगर आप पूरा जार भर के लेते हैं, ड्रम भर के लेते हैं, तो पंद्रह लीटर का है तो आप तीस एम एल तीन ढक्कन उसमें रख सकते हैं। तो ये इसका डोज हो गया। और फिर रख करके इसको मैं बंद कर दूंगा। इस प्रकार से देख रहे हैं, बंद करके फिर इसे मैं साइड करके हटा देता हूँ। और जो होते हैं इसको ढक्कन लगा करके फिर मैं स्प्रे करूँगा। और इसका टेक्निकल नाम क्या है वो भी मैं बताने जा रहा हूँ। तो देख रहे हैं कि इसको रख करके और जो ये ढक्कन होता है, देख रहे हैं कि इस प्रकार से ढक्कन है जो जिसमें देख रहे हैं कि फिल्टर लगा हुआ है, इसको रख करके ऊपर से मैं टाइट कर दूंगा। और टाइट करने के बाद में जो होता है इसको उठा करके और फिर खेतों में स्प्रे करने जाऊंगा। तो इस प्रकार से देख रहे हैं कि मैं टाइट कर दिया हूं। और यहीं पर देख रहे हैं कि गोभी की खेती है, मैं इसको उठा करके और फिर देख रहे हैं कि इस प्रकार से स्प्रे ऐसे करके जो भी गोभी है सभी के ऊपर स्प्रे कर देंगे। कोई भी इसमें जो कीट होते हैं या इलिया होते हैं, बहुत से कमेंट ऐसे आते रहते हैं कि सर इसमें ये ए वाला कीट है, नहीं ये जो होता है कि इसे नियंत्रण हो पाता है। इसमें जितने भी कीट होते हैं गोभिया का, वो सारे कीट जो होते हैं वो नियंत्रण होते हैं। और इसमें जो होते हैं आप फंगिसाइड या जो टॉनिक होता है वो भी मिला करके आप स्प्रे कर सकते हैं। लेथेन सुपर पाँच सौ पाँच के नाम से आता है। और ये जो टेक्निकल है वो क्लोरपायरीफोस पचास परसेंट ई सी प्लस साइपरमेथ्रिन पाँच परसेंट ई सी में जो आता है, जो लिक्विड फॉर्म में आता है, वो इसका जो मिश्रण होता है क्लोरपायरीफोस और साइपरमेथ्रिन का, तो उसी का जो होता है कॉम्बिनेशन इसमें होता है, जो टेक्निकल होता है। और किसान भाइयों, बहुत से किसान भाई कीटनाशक पहले जो यूज करते थे वो क्लोरपायरीफोस ही करते थे, बीस परसेंट ई सी वाले जो आते थे उसको करते थे। अगर आप क्लोरपायरीफोस पचास परसेंट प्लस साइपरमेथ्रिन पाँच परसेंट वाले के स्प्रे करते हैं तो कोई भी इसमें जो कीट होते हैं वो नहीं बच पाते हैं। और इसका जैसे कि डोज होता है वो मैं बताया हूँ कि दो सौ लीटर में चार सौ एम एल डाल करके आप एकड़ के हिसाब से छींट सकते हैं। और एक लीटर में अगर थोड़ा खेती करते हैं तो एक लीटर के जो पानी होता है उसमें दो एम एल डालें और दस लीटर पानी में बीस एम एल डाल करके आप स्प्रे इस प्रकार से करते हैं तो बहुत ही अच्छा होता है। और इसका स्प्रे करने का जो अंतराल होता है वो कम से कम बारह दिन के अंतराल रख करके आप दूसरा स्प्रे जो होते हैं वो कर सकते हैं। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा, कुछ जानकारी इस वीडियो से मिला है तो प्लीज़ चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।